आज हम बनाएँगे सर्दियों में होटल्स और रेस्टोरेंट में सबसे ज़्यादा ऑर्डर की जाने वाली सब्ज़ी रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मटर मसाला, जिसके नाम से ही मुँह में पानी आ जाए। होटल और रेस्टोरेंट का बहुत ही सीक्रेट तरीके से आज मैं इस सब्ज़ी को बनाने वाली हूँ, आपको बेहद पसंद आने वाली है। साथ ही आपको बताऊँगी कुछ ऐसी सीक्रेट टिप्स जिससे ना तो सब्ज़ी में आपकी फूल गोभी टूटेगी और ना ही वो मैशी होगी। और इतनी टेस्टी हमारा गोभी मटर मसाला तैयार होगा कि उसके आगे होटल और रेस्टोरेंट की सब्ज़ी भी फेल लगेगी। चलिए शुरू करते हैं। हाय एवरीवन मैं हूँ पारुल कुक विद पारुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सुपर टेस्टी सुपर स्पेशल गोभी मटर मसाला बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा वाला गोभी। एकदम ताजे, मीठे और बढ़िया फूल गोभी का सीज़न है तो इस सब्ज़ी को बनाना बिल्कुल बनता है। और ये मैंने ली है एक कप ताजी हरी मटर। खूब आ रही है मार्केट में तो बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन होने वाला है। और ये देखिए, फूल गोभी को मैंने पूरा अच्छी तरीके से धो करके, साफ़ करके इस तरह से काट कर तैयार कर लिया है। और जो फ्लोरेट्स है ना, जैसे कि भी आप देख सकते हैं, इस साइज़ के रखे हैं। बहुत ज़्यादा डंठल को नहीं कट करेंगे, वरना क्या होगा कि बाद में जब सब्ज़ी बनाएँगे ना, वो एकदम फूल गल से जाएँगे। थोड़ा डंठल सहित उसको काटें, यानी मीडियम साइज़ का हम उसको कट करेंगे। अब आती है मेरी क्विक टिप। अक्सर क्या होता है कि जब गोभी की सब्ज़ी बनाते हैं तो फूल तो ऊपर का जल्दी गल जाता है, लेकिन डंठल हल्के सख्त से रह जाते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें कि यहाँ जो पीछे वाला डंठल है, इसमें एक कट लगा दें इस तरह। इससे क्या होगा, जो डंठल है उसमें रस भी चला जाएगा और साथ के साथ जल्दी पक भी जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से हल्के हल्के हम कट लगा देंगे। तो चलिए गोभी हो गया हमारा रेडी। अब मैं यहाँ आपको दिखाती हूँ दूसरी चीज़। यहाँ जो मैंने मटर ली थी ताजी वाली, उनको मैंने एक बार गर्म पानी में उबाल ले लिया। बस एक उबाल लगाया है। इस तरीके से मटर का कलर भी बढ़िया हो गया और ये हल्की सी नरम हो गई है। यानी जब आप इसे ग्रेवी में डालेंगे तो ये जल्दी गल जाएँगी। बहुत ज़्यादा आपको देर तक इसे उबालना नहीं पड़ेगा। यदि आप फ्रोजन वाली ले रहे हैं, फिर आपको अलग से उबालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो तो बहुत जल्दी गल जाती है। अब गैस पर चढ़ाएँगे हम एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे मीडियम फ्लेम पर लगभग तीन बड़े चम्मच ऑयल। बहुत ज़्यादा नहीं, ऑयल को करेंगे बढ़िया से गर्म। तो शैलो फ्राई करने से पहले इसके ऊपर आप डालिए चुटकी भर हल्दी, इससे ना कलर बहुत बढ़िया आएगा गोभी में। यही करते हैं होटल्स और रेस्टोरेंट में। थोड़ा सा हम डालेंगे चुटकी भर नमक, इससे जो नमक का नमकीन फ्लेवर है वो गोभी में अंदर तक चला जाएगा, गोभी फीकी नहीं लगेगी खाने पर। साथ ही डाल देते हैं थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, मतलब एक तरीके का हल्का फुल्का मैरिनेट कर देंगे। बस इस तरह थोड़ा सा हाथ से घुमा लीजिए। चलिए तो हमारा गोभी हो गया रेडी। और जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम सारा फूल गोभी उसमें डाल देंगे। गोभी को इस तरह से जब आप हल्का सा शैलो फ्राई कर लेते हैं, उससे एक तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में। साथ ही फूल गोभी को मिलता है एक ऊपर का क्रस्ट, यानी ऊपर की एक लेयर, जिससे क्या होता है कि जब आप उसे ग्रेवी में डालते हैं तो गोभी टूटती नहीं है, उसके फ्लोरेट्स वैसे ही दिखाई देते हैं सुंदर सुंदर। तो यहाँ बस सिर्फ़ सुनहरा सा भूनना है, बहुत ज्यादा नहीं भूनेंगे, मुश्किल से तीन से चार मिनट आपको लगेंगे। मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे गुलाबी होने तक भून लेंगे।
और ये देखिए, गोभी में आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सा कलर आ गया है, सुनहरी सी गोभी हमारी हो गई है। तो इस स्टेज पर गोभी को निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में आप डालिए दो बड़े चम्मच ऑयल, फ्लेम को रखेंगे मीडियम। अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जो गोभी की साधारण सब्ज़ी को बनाएँगी, एकदम स्पेशल वाली गोभी मटर मसाला। तो जैसे रेस्टोरेंट्स में बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही तरीका। यहाँ मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा, दो मैंने लौंग ली है, चार पाँच साबुत काली मिर्च है, दो टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है और एक छोटी चम्मच लिया है मैंने साबुत धनिया दरदरा करा हुआ। बहुत बढ़िया लगता है गोभी मटर मसाला में, इसीलिए इसका नाम मसाला है, क्योंकि मसाले बोलते हैं इस सब्ज़ी में और वो भी हल्के दरदरे से। साथ ही एक तेज पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च। तो सभी चीजों को जब तेल गर्म हो जाए डाल देंगे, हल्का सा भून लेंगे। जीरा देखिए चटक गया है, तो बस इस स्टेज पर कुछ सेकंड्स बाद ही हम इसमें ऐड करेंगे दो प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इसमें प्याज आप इसी तरह डालें, बहुत ही बढ़िया लगती है। बारीक या तो चॉपर से काट लें, मिक्सी में पीस कर पेस्ट मत बनाइएगा, बिल्कुल इसी प्रोसीजर से आपको इसको बनाना है। अब मीडियम फ्लेम पर प्याज को हम हल्का सुनहरा सा भूनेंगे। यहीं पर डाल देंगे दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक। सब चीजों को बढ़िया से भून लेंगे। यहाँ पर प्याज को मैं बहुत ज्यादा गुलाबी नहीं करेंगे, सिर्फ हल्का सुनहरा होने तक। इस तरह से सब्जी में टेस्ट बिल्कुल डबल आएगा आपको, बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो जब तक हमारी प्याज भुन रही है, फ्लेम को कर देंगे यहाँ लो। फटाफट करते हैं एक काम। आप एक कटोरी लीजिए, इसमें हम लेंगे एक बढ़िया से मसाले। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और आधा छोटी चम्मच ले रही हूँ रेगुलर लाल मिर्ची पाउडर। अगर आपके पास सिंपल वाला हो तो बस वही ले लीजिए। आधा छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर। अब भाई गोभी मटर मसाला बना रहे हैं तो मसाला बढ़िया से तो बनना चाहिए ना। अब इसमें डालिए दो चम्मच पानी। ऐसा करने से जो मसाले हैं वो सारे बढ़िया से आपस में मिक्स भी हो जाएँगे और बढ़िया से फूल जाएँगे। तो जब आप उसे ग्रेवी में डालेंगे तो वो बहुत जल्दी पक भी जाएँगे और उनका टेस्ट बहुत बढ़िया निकल कर आएगा और आपकी कोई भी चीज जलेगी नहीं। तो थोड़ा पेस्ट जैसा तैयार करेंगे, इससे आप बनाकर देखिएगा बहुत गजब का टेस्ट आएगा। तो ये लीजिए मसाला हमारा बिल्कुल तैयार है। मसाले बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँगे और पकने में समय कम लगेगा। साथ में जाएगा एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। चाहे तो आप यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट हो तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन दरदरा करा हुआ डालेंगे ना एकदम बढ़िया टेस्ट आएगा। और दो मिनट मैंने बिल्कुल बढ़िया से सभी चीजों को भून लिया है और प्याज में आप देख सकते हैं हल्का गुलाबी पर आ गया है। अब इस स्टेज पर जो भी हमने मसाला तैयार किया ना, उस सारे मसाले को यहीं पर डाल देंगे। इससे क्या होगा, मसाले भी बढ़िया भुनेंगे, प्याज भी मसालों के साथ बढ़िया से भुन जाएगी, समय कम लगेगा। फ्लेम को पूरे प्रोसीजर में यहाँ पर मैंने लो मीडियम रखा हुआ है, जिससे कोई भी चीज जले नहीं। और एक मिनट बाद जब आपको लगे कि मसाले भी हल्के भुन गए हैं और तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, जैसे अभी की स्टेज देख सकते हैं ना, हल्का हल्का ऑयल रिलीज होना शुरू हो गया और बढ़िया खुशबू भी आ रही है।
इस स्टेज पर यहाँ पर अब हम डालेंगे तीन टमाटर। तीन टमाटर को मैंने मिक्सी में थोड़ा दरदरा सा पीसा है, बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं बनाया, हल्के चंक्स भी हैं। और टमाटर के साथ ही यहाँ पर जाएगा स्वाद अनुसार नमक। और बढ़िया से मीडियम फ्लेम पर मिक्स करते हुए टमाटर को भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से टमाटर को पकाएँगे और यहीं पर जो अभी हमने हरी मटर ली है वो सब भी यहीं डाल देंगे। कच्ची मटर ली है ना तो यहीं पर डालने से थोड़ा जल्दी पकेंगी। ये देखिए कितनी सुंदर दिख रही हैं। मिक्स करने के बाद अब क्या करेंगे, यहाँ पर दो मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर लगा देंगे लिड। दो से तीन मिनट हो गए हैं तो चलिए धीरे से लिड को हटाएँगे। वाह, बहुत ही बढ़िया। जैसे आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया टमाटर भुन गए हैं और ऑयल भी रिलीज होना शुरू हो गया है। ये देखिए, और ऑयल भी बिल्कुल बढ़िया रिलीज हो रहा है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ फिटा हुआ तीन बड़े चम्मच दही। फ्रेश दही लें इसके लिए। इससे क्या होगा, एक तो इससे बहुत ही बढ़िया ग्रेवी में टेक्सचर आएगा, साथ ही जो इसका फ्लेवर है मसालों का, टमाटर का, सब बैलेंस हो जाएगा। अच्छी तरह से दही डालकर आप करिए मिक्स। यहीं पर एक चीज और डालेंगे और वो है एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, जो जरूर डाली जाती है रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जियों में। तो इस तरह हाथ से क्रश करके डालें, बहुत बढ़िया इसका टेस्ट आता है। और बढ़िया से कीजिए मिक्स। जितनी देखने में ये अट्रैक्टिव लग रही है ना, खाने में तो पूछिए मत, इतना लाजवाब इसका स्वाद आएगा। सिर्फ एक मिनट लो फ्लेम पर थोड़ा और हम इसे ढक देंगे और एक मिनट बाद आप लिड को हटाइए। बेहतरीन, आप देख सकते हैं दही बिल्कुल बढ़िया से मसाले के साथ मिक्स हो गया है और पूरा ऑयल रिलीज कर दिया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे हमारे तैयार फूल गोभी और गोभी डाल करके धीरे धीरे इस तरह से मीडियम फ्लेम पर मिक्स करेंगे, जिससे कि जो भी मसाला है वो पूरा गोभी में अंदर तक चला जाए। लग रहा है ना कि इस स्टेज पर ही बस इसको निकाल लो और गरम गरम पूड़ी या पराठा मिल जाए, उसके साथ फिर इसे खाओ तो मजा ही आ जाए। सर्दियों में तो सबसे ज्यादा मटर, फूल गोभी ये सब्जियां खाई जाती हैं, तो फिर ये रेस्टोरेंट वाली सब्जी तो आप पक्का बनाइएगा। बस कुछ देर इस तरह से आप इसे मिक्स कर लें और अब इसमें हम डालेंगे सिर्फ तीन चौथाई कप पानी, लेकिन गर्म पानी, बिल्कुल भी ठंडा पानी ना डालें। हमेशा इस तरह से तैयार सब्जियों में गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें, टेस्ट उससे बहुत अच्छा आता है। और सिर्फ पांच मिनट के लिए लो फ्लेम पर इस पर लगा देंगे लिड। तो चलिए पांच मिनट हो गए हैं, लिड को हटाते हैं। ये देखिए कितनी बेहतरीन हमारी गोभी मटर मसाला रेस्टोरेंट स्टाइल तैयार हुई है। ये देखिए, तो बस इस स्टेज पर फाइनली मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक बार इसे कर देंगे मिक्स। अब इसके ऊपर मैं वापस से डाल रही हूँ थोड़ा और हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। गैस को कर देंगे बंद और फाइनली इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़े से हरी मिर्च और अदरक के जूलियंस, जैसे होटल वाले देते हैं ना, इस तरह से। तो लीजिए हमारी गोभी मटर मसाला रेस्टोरेंट स्टाइल है बिल्कुल तैयार। तो चलिए फटाफट करते हैं गर्मा गर्म सर्व। अब आप इसे चाहे पूड़ी, पराठा, रोटी, चावल, नान, किसी के साथ भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। इसका इतना लाजवाब स्वाद है कि घर में आपसे सभी लोग बार-बार बनवाएंगे इस सब्जी को।
और फिर रेस्टोरेंट की तो आप कभी ऑर्डर नहीं करेंगे। ज़रूर बनाइए मेरे इस रेसिपी से आपकी भी गोभी मटर मसाला ज़बरदस्त टेस्टी बनेगी। और ये देखिए इसका टेक्सचर, सिंपल से इंग्रेडिएंट से बनी हुई एकदम बेहतरीन और लाजवाब हमारी गोभी मटर मसाला। तो कैसी लगी आपको आज की विंटर स्पेशल रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मटर मसाले की सब्ज़ी? ज़रूर बताइए अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स में और मुझे साथ ही ये भी बताइए आप मुझसे और कौन सी नई रेसिपी सीखना चाहते हैं, मैं आपको साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी, मेरी मेहनत और वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक और सभी के बीच में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आपके अपने चैनल कुक विद पारुल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। ये बिल्कुल फ्री है और रोज देखिए मेरे साथ एक से एक नई रेसिपीज और वो भी बहुत आसान तरीके से। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।
Perfect. Perfect.